वीडियो को एंड तक देखेगा ताकि सही से समझ में आए कि आज मार्केट में क्या हुआ है कल आप किस तरीके से ट्रेड ले सकते क्योंकि कल जो हमने बात करी थी आज एक्जेक्टली मार्केट में वही हुआ और अच्छा कासा प्रॉफिट हुआ है लोगों को उसके लावा एंड के अंदर दो स्टॉक्स शेर करने वालों इंपोर्टेंट जो कल ट्रेडिंग के लिए यूज में ले सकते हो इसलिए वीडियो को लाइक करना और एंड तक जरूर देखना तो सबसे पहले बात किरते हैं निफ्टी विफ्टी का डेली चार्ट जिसा हमारी स्क्रीन के अपर ओपन है तो आप देखोगे कि आज निफ्टी विफ्टी ने अपना प्रिवियस अल्टाइम हाई जो कि 15,901.6 के लेवल पर है उस लेवल तक पहुचने का ट्राई किया पर वहां से रेजिस्टेंस फेस करके जो मार्केट नीचे आया और मैंने पहले भी आपको यह कि मार्केट यहां पर देखो कि आप 15 जून को अपना अल्टाइम हाई लगा कर अच्छा गासा नीचे चला गया था यह देखो प्राईज जो है इस लेवल तक नीचे गई है ठीक है 15,400 के लेवल के असपास गई है प्राईज तो मैंने तब ही कह था कि अब प्राईज जब बनी है Nifty 50 में पर एक जो क्लोजिंग है वो कल की क्लोजिंग से उपर है और दूसरी बात जो प्राईज नीच आई है वो तो डेफिनेटली उस लेवल पर रेजिस्टेंस फेस करकर ही नीच आई है ठीक है तो इस वज़े से प्राईज नीच आई है तो बिलिश बैस तो मार लगे वे और हम जस्ट उन लेवल पर बेस्ट ट्रेडिंग कर सकते हैं कल मैंने क्या कहा कि मार्केट अगर उपर खुलता है तो तुम लॉंग जा सकते हो पर एक चीज़ और साफ करी थी कि अगर मार्केट जादा उपर खुले गया पप उपनिंग जादा होगी तो मार्केट है तो आप लोगों ने शॉट किया होगा प्रॉफिट कमाया होगा अब आज जो मैं क्लोजिंग मिली है क्लोजिंग देखो वापस एक सपोर्ट लेवल पर मिली है तो वापस कल इजी ट्रेड है हमारे लिए अगर प्राइज़ नीचे की तरफ तोड़ती है तो हम शॉट कर सकते है नहीं तो उपर जा सकते है most probably मुझे लगता है कि एक बार वापस निफ्टी फ्टी ट्राइगा इस लेवल को टेस्ट करनेगा ठीक है वो मेरा प्रेडिक्शन है पर मैं अपने प्रेडिक्शन के हिसाब से नहीं जो मार्केट के अंदर हो रहा है एक्चुल लेवल्स मांगने उन लेवल्स पर बेस्ट्रेडिंग करने मार्केट अच्छे से रियक्ट भी कर रहा है उन लेवल्स पर तो हमें अच्छा प्रॉफिट हो रहा है तो क्यों तीसरी चीज हमें सोच नहीं ठीक है बट हाँ डेली टाइम फ्रेम पर देखोगे तो अग्छी बैंक अंदर एक्च्छल के अंदर क्या हो रहा है तो निफ्टी बैंक के अगर हम बात करें यहां पर तो आप देखो कि निफ्टी बैंक भी जो है उप्र पहुंचा ये देखो ये जो लेवल है एक resistance लेवल माप किया हुआ मैंने इस लेवल के आस्पास गया और यहां से वापस रिवर्ट हो गया नीचा गया क्यों रिवर्ट हो गया लेवल आने से पहले ही क्यों रिवर्ट हो गया क्यों उस लेवल तक नहीं गया bank 50 क्योंकि nifty 50 हो चुका फिफटी पहले टर्न हो गया तो बैंक निफटी ने अपना रिजिस्टंस देखे बिना पहले ही टर्न हो गया उसके लावा ये जो एरिया ने इस एरिया के अंदर आप देखो कि कितनी सारी कंडल्स कोई resistance पेश कर रही है कोई support ले रही है किर आप इस तरीके से fury प्यूश पर फूइन पहाँ जाना जो है वह पॉसिबलिव है एस area of uncertainty के बाहर आ गए है ठीक है तो अब क्या गरना है हमें nifty 50 देखना है क्योंकि bank nifty किस important level पर खड़ा नहीं है ठीक है bank nifty का important level ये और ये है और मैं अगर 15 minutes पर लेकर चलूँ ठीक है तो हमने 15 minutes पर जो level mark किया था वो था ये level ठीक है ये level हमने mark किया तो हम इनकल का थे इसके उपर जाए तो long कर देना और ये एक level आपर रेजिस्टेंस का जो हमने आज mark किया ठीक है जहां से प्राइज ने रिवर्ट लिया और तोड़ के नहीं चाहिए तो अब देखो bank nifty जो किसी important level पर खड़ा नहीं है ठीक है तो हमने क्या घरना है अगर nifty 50 nifty 50 in case अगर अपना जो important level पर stand कर रहा है उस important level को तोड़ देता है तो हम bank nifty को भी short कर देंगे ठीक है ठीक है जब तक nifty 50 को support नहीं मिलता है तब तक हम bank nifty के अंदर भी short रहेंगे ठीक है और अगर in case nifty 50 उपर जाता है तो bank nifty में हम long करेंगे पर धियान रखेंगे कि यह level जो important होने वाला यहां prices react करेंगे और अच्छा कसा 100-200 point का gap है तो हम एक long trade यहां तक की लेकर first target book कर सकते हैं अगर prices तोड़ती है तो फिर second target के लिए हम यहां पर wait कर सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से ह भी short मत करना उपर जाता है nifty 50 तो bank nifty में उपर जाना पर फिर धियान रखना कि bank nifty में यह एक resistance है तो accumulate हो सकती prices तो premium meeting हो जाएगी तो इस चीज़ का में धियान रखना है ठीक है तो I hope nifty 50 और bank 50 दोनों के अंदर जो हम अच्छे clear है किस तरीके से कल trade ले सकते हैं अब अगर ह अच्छा था कि nifty 50 और bank 50 में तगड़ा profit हुआ अच्छे जा हमारी trades execute हुए हमारे levels पे हुई तो easy ता predict करना भी और easy ता trade लेना भी तो अब लेते हैं हम दो trade कल के लिए तो first जो trade है वो Asian Pant के अंदर है Asian Pant ने शांदर level बनाया है अर्ली basis पे देखोगे तो 15 minute basis पे भी देखोगे तो भी लेवल respected है यह रहाव पर्टिकुलर लेवल डबल टॉप का लेवल है शौट करनी के अच्छी opportunity है तो 1,000 सुरी 3,000 and 4 के नीचे जो हम है Asian Pant को short करना है risk होई हमारा 1% रहेगा और reward 1.5 या 2% रहेगा ठीक है तो Asian Pant clear nifty fifty clear bank nifty clear moving to the fourth thing indecent bank अब indecent bank देखोगे आरली basis पे एक major support पर खड़ा हुआ है indecision का candle लेकर सिर्फ एक ही बार जो सपोर्ड का अच्छी घासी देर के लिए तोड़ा है यह 18 जून के 17 और 18 जून के आसपास बढ़ आपीस उपर आ गया था तो short करना थोड़ा सा खतरना के trade risky हो जाएगा इसलिए long करेंगे 1000 के उपर जाएगा तो long करेंगे और short करना चाते हो तो 996 के नीचे short भी कर सकते हो पर ध्यान रखना short करने लिए ट्रेड रिस्की होगी मनला winning probability 65% है short करने लिए long करने लिए ट्रेड में 1000 के उपर अगर buy करते हो तो winning probability 85 है तो इस चीज को ध्यान रखकर trade करना रिस्क रिवार्ड वही 1% का रिस्क लेना reward 1.5 या 2% जैसा भी आप लोगों को सूट करता है ठीक है तो I hope completely clear होगे nifty-fifty bank, nifty इंडेसें, bank और Asian bank को लेकर, so thank you so much for watching this video everyone, please do like this video, share this video and do not forget to subscribe to our channel, thank you